मॉर्निंग स्टुडेंट्स तोडे विल डिस्कस पार्ट टू आफ लास्ट चेप्टर दे कि चैलेंज गोपाल तो ब्रिंग हिलसा फिश इन पालेस विदाउट गेटिंग हाइपड अपको याद होगा कि कि चैलेंज देता है कि तुम्हें हिलसा फिश लेकर आनी है और करने के बाद वो उस चीज के लिए पूरा प्लान बनाता है और कुछ दिनों के बाद वो अपने गर से निकलता है गेट्स हाफ शेवन और अच्छे से मला हुआ है और वो फटे पुरा ने कपड़े पैन के गर से निकल जाता है यह सारा का सारा जो कंसेप्ट है वो उसके प्लान का ही एक पार्ट है वो क्या करता है अपने आपको इस तरह सिर्फ दिखाता है कि वो एक बिखारी है वो एक बेगर है और उस बेगर की वेशबुशा में वो वहां से गर से निकलता है जिसके लिए उसकी वाइफ बिल्कु नहीं बताता है और फिर वहां से घर से निकल जाता है फ्रम दे मार्केट ही बाइस ही तरफ जाना शुरू करता है रास्ते में जब मार्केटी बात करी रहे हैं तो आप कोई पता होना चाहिए कि कि वहां पे जो मार्केट की सिच्वेशन है वहां पे सारे लोग हिलसा फिश के बारे में बाते कर रहे थे पर अब जब गोपाल जो है वो जब मचली खरीदता है और मचली मतला हिलसा फिश खरीदने के बाद जो मार्केट से गुजरता है तो क्या होता है तो उसने बताया कि राक लगा रखी है फटपुराने कपड़े हैं इसकी जो मूचे हैं वो देखो मतलब उस पूरे परसन को देखने के लिए लोग इखटा हुए है और सारे लोग उसी के बारे में बात कर रहे हैं हिलसा फिश के बारे में कोई भी बात नहीं हो रही है और वो सोचते हैं कि यह कोई बिखारी है जिसको वो गेट पे ही रोक लेते हैं और बोलता है कि मुझे राजा से मिलना है पर जो बाहर की तरफ वाच्मेंस होते हैं गाड्स होते हैं वो बलते हैं नहीं अंदर नहीं जा सकते अब ओन कोई देखता है तो उसे लगता है कि यह क्या है यह कौन बेगर है पर सडली वो उसकी जो फेस होता है उसको बहुत अच्छे से देखता है तो उसे पता चलता है कि यह जो है इन दे पैलेस, दे किंग रिकिनाइज हिम, कि ये तो हमारा गोपाल है, और सारे के सारे लोग गोपाल के बारें बात कर रहे थे कि यार ये केसा दिख रहा है, देखो ये कौन है, कौन है, इस तरह से चल रहा था, कि इस जरणी नानagya कर दो की, जरणी जो थी तब तक सारे के सारे लोग ये नहीं सोच रहे थे त्याज कुण सी फिश ले जा रहा है हिलसा फिश ले जा रहा है नहीं ले जा रहा है बाट सारे लोग उसी के बारे में बात करे थे किसी ने भी उस हिलसा फिश को अटेंशन नहीं दी सारे के सारे लोग जो अटेंशन दे रहे थे वो दे रहे थे सिर्फ और सिर्फ गोपाल को, क्योंकि गोपाल जो है, उसकी जो कंडिशन है, वो बिलकुल बेगर जैसी थी, और वो बिलकुल बेगर ही लग रहा था, तो when a person looks like a beggar और ragpicker, तो सारे के सारे लोगों का जो focus था, जो attention था, वो सिर्फ गोपाल के उपर ही था, जो एक बेगर का भेश लेकर आया था, थस, in a very cunning way, गोपाल completes the challenge and he wins the heart of the king, इस पूरी तरीके से, इस चालाग तरीके से, उसने अपने टास्क को complete किया, और इस पूरे टास्क में किसी ने भी हिलसा फिश के बारे में बात नहीं की, सब लोगों ने सिर्फ गोपाल के बारे में, उसके जो appearance था, उसके बारे में उसकी जो बिखारी वाली वेश-बूशा थी, उसी के बारे में discuss किया, और कोई भी discussion नहीं हुआ, और उसने finally राजा का challenge और दिल दोनों जीत लिये, तो चलिए बात करते है moral की, never run away from the challenges, कभी भी आपको challenges से भागना नहीं चाहिए, be open to them, उनकी तरफ खुल के जाना चाहिए and accept them like a brave man, और उनको accept करना चाहिए, challenges को accept करना चाहिए, जैसे बाहदुर लोग किया करते हैं, तो यह थी एक छोटी सी story, गोपाल इन हिंसा फिश, तो आपको चप्टर रीड करना है, और साथी साथ मैं इसकी exercise आपको बेज़ दूँगा, वो complete करना है, तब तक के लिए, thank you so much.